हेलो दोस्तों, मैं हूं एजुकेटर शुभम पांचाल और स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर civil services में। स्टडी फॉर civil services लेकर आए हैं झारखण्ड लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का संग्रह। आज हम जो पार्ट देखने वाले हैं वह है आज हमारा प्रारंभिक paper 2016 का पार्ट नंबर 1, जिसमें हम देखने वाले हैं विभिन्न प्रकार के क्वेश्चंस। तो बने रहिए स्टडी फॉर civil services के साथ। वीडियो को शुरू करने के पूर्व मैं आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं। हमारे द्वारा कुछ पेड कोर्सेज चलाए जा रहे हैं जो all civil service examinations for UPSC and other state PSC for UPPCS for MPPSC एवं bpsc की आप pre एवं मुख्य परीक्षा की तैयारी हमसे जुड़कर कर सकते हैं। यदि आप हमारे पेड कोर्सेज लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं nine six nine six zero double six zero eight nine या eight five six four double eight zero five three zero पर। साथ ही आप हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, सर्च कीजिए at the rate study for civil services और बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। question नंबर 1 है आपका, चालुक्य शासक पुलकेशिन की हर्ष पर विजय का वर्ष क्या था? आपको बताना है इसमें वर्ष क्या था, 612, 618, 622 या 634। तो आप सभी को ज्ञात होगा कि जो चालुक्य शासन पुलकेशिन की है हर्ष पर विजय हुई थी 618वां ईस्वी में। ध्यान रखिएगा कब हुई थी, 618, 619 ईस्वी में हुई थी, ध्यान रखिएगा ईस्वी में हुई थी। और जो हर्ष को नर्मदा नदी के तट पर पराजित किया था। और यह जानकारी कहाँ मिलती है हमको, यह जानकारी मिलती है हमको पुलकेशिन द्वितीय के ताम्रपत्र पर। कहाँ मिलती है, पुलकेशिन द्वितीय का जो ताम्रपत्र है उसके आ, बोलते हैं कि अभिलेख पर ऐसा आधारित है। ध्यान रखिएगा। तो चालुक्य शासन पुलकेशिन की हर्ष पर विजय का वर्ष कौन सा था, 618 ईस्वी इसका विजय का वर्ष था। अगला question आपका, question नंबर आपका 2, चुंबकीय दिशा सूचक का भारतीय महासागरों में प्रयोग की प्रारंभिक सूचना सबसे पहले किसके द्वारा दी गई थी? देखिए यहाँ पर यदि हम बात करें चारों ऑब्जेक्ट की तो आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिसने चुंबकीय दिशा सूचक के प्रयोग का वर्णन किया है। तो वह था आपका थर्ड वाला सदरुद्दीन मोहम्मद ओफी। ध्यान रखिएगा, सदरुद्दीन मोहम्मद ओफी एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने सबसे पहले चुंबकित लोहे का प्रयोग करते हुए अपना मार्ग ढूंढा था। तो ध्यान रखिएगा, अगर question आ जाए कि सबसे पहले आप बोल सकते हैं कि जो दिशा सूचक है, चुंबकीय दिशा सूचक का प्रयोग का वर्णन या प्रयोग का वर्णन हम प्रयोग किसने किया, ऐसा आप ध्यान रखिएगा, तो वो किया था सदरुद्दीन मोहम्मद ओफी ने। अगला question आपका, question नंबर आपका 3, प्रथम वास्तविक मेहराब किस सल्तनत कालीन स्मारक में दर्शातित हैं? इल्तुतमिश का मकबरा, बलबन का मकबरा, अलाई दरवाजा या कुवत उल इस्लाम मस्जिद। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है आपको ज्ञात होगा, अलाई दरवाजा। देखिए यदि हम बारह सौ सत्तासी के समय काल की बात करें तो बारह सौ सत्तासी का जो समय काल है वो भारतीय वास्तुकला के विकास का सबसे महत्वपूर्ण काल माना जाता है, जिसमें हम देखें तो विभिन्न प्रकार के मेहराब भारत में पहली बार दिखाए गए थे। जैसे आपने सुना होगा दिल्ली का जो मेहरौली स्तंभ है उसके निकट जो कुवत उल इस्लाम कॉम्प्लेक्स है उसमें जो गयासुद्दीन बलबन का मकबरा है वो सबसे पहला वास्तविक मेहराब था। ध्यान रखिएगा। तो अलाई दरवाजा की यदि बात करें तो अलाई दरवाजा भी इसका सही उत्तर है। तो question था यहाँ पर कि प्रथम वास्तविक मेहराब किस सल्तनत कालीन स्मारक में दर्शाते थे, तो वह दृश्यतित है आपका अलाई दरवाजे पर। अगला question की बात करेंगे हम। अगला question आपका question नंबर आपका फोर। अति कट्टरपंथी सूफी संप्रदाय था चिश्ती, सुहागवर्दी, नक्शबंदी या कादिरी। तो आपको बताना इनमें राइट answer क्या है। तो आप सभी को ज्ञात होगा जो अति कट्टरपंथी सूफी संप्रदाय की बात करें तो इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा आपका सुहागवर्दी। देखिए यदि हम मध्यकाल के दौरान यदि हम भारत में विभिन्न प्रकार की जो जड़ें हैं उनकी मजबूत करने वाली यदि हम पद्धतियों की बात करें तो सूफी पद्धति में जो सुहरावर्दी पद्धति उसका अधिक सबसे अधिक रूढ़िवादी उसको माना गया है। और धर्म और सामाजिक महत्व के बारे में कई प्रकार के जो मुद्दे हैं उनको दृष्टिकोण के रूप में यदि हम देखें तो कठोर और अड़ियल प्रकार का यदि देखें तो वो सुहागवर्दी में आपको देखने को मिल जाएगा। इस पद्धति में जो रूढ़िवादी विचारधारा है वो दिल्ली के लोग के जो मध्य हैं वो लोकप्रिय होने में असफल रही थी, ध्यान रखिएगा। तो अति कट्टरपंथी सूफी संप्रदाय में से कौन सा था? तो वह था आपका सुहागवर्दी। अगले question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका पाँच। सूची एक को सूची दो से मिलाना है और आपको बताना है कि सही उत्तर चुनिए। एक है आपका तरफ जनजाति, दूसरी आपकी मूल राज्य। ध्यान रखिएगा एक तरफ क्या है आपकी जनजाति है, दूसरी तरफ आपका क्या है मूल राज्य है। यदि हम question की बात करें तो जनजाति और मूल राज्य को मिलाना है तो आपको ज्ञात होगा। यदि हम थारू की बात करें तो थारू को यदि हम देखें तो थारू आपकी रहती है उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र मिल जाएगी, साथ में नेपाल वाला क्षेत्र है आपका, उत्तराखंड वाला क्षेत्र है, थोड़ा सा उत्तर प्रदेश क्षेत्र में थारू जनजाति आपको देखने को मिलेगी। यदि हम भील की बात करें तो भील आपको मिल जाएगी राजस्थान वाले क्षेत्र में, ध्यान रखिएगा राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश का आदिवासी समूह है, ध्यान रखिएगा। यदि हम गद्दी की बात करें तो गद्दी हिमाचल प्रदेश में मिलेगी आपको, ध्यान रखिएगा। गद्दी हिमाचल प्रदेश के साथ में जम्मू एंड कश्मीर में भी रहती है, ध्यान रखिएगा। गद्दी जो जनजाति है वो जम्मू कश्मीर में भी आपको मिल जाएगी। और मुंडा की बात करें तो आप सभी को ज्ञात होगा जो मुंडा है वो Jharkhand के छोटे नागपुर पठार में रहने वाली एक जनजाति है, तो ये आपको याद होना चाहिए। तो एक प्रकार से पूछा था कौन सी जनजाति और कौन सा मूल राज्य, फिर से रिपीट कर लेते हैं। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश, भील जनजाति राजस्थान, गद्दी जनजाति हिमाचल प्रदेश एंड मुंडा जनजाति आपकी Jharkhand में है। तो इसका सही उत्तर यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है। अगला question आपका question नंबर आपका सिक्स, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को संयुक्त राष्ट्रीय आयोग के किस संशोधन के अंतर्गत दो अलग निकायों में बांटा गया था? देखिए इनमें से ऐसा कौन सा संविधान संशोधन चारों का जिनमें से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के संयुक्त राष्ट्रीय आयोग को दो अलग निकायों में बांटा गया था? तो वह था आपका 89वां संविधान संशोधन 2003। उन्नबे संविधान संशोधन अधिनियम कब हुआ था? 2003 में हुआ था, जिसमें राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग को दो अलग निकायों में बांट दिया गया था। कौन कौन से दो अलग निकायों में बांटा गया था उसको देख लेते हैं। तो ध्यान रखिएगा दो अलग निकायों में बांटा गया था। एक था आपका आर्टिकल 338 में यदि हम देखें तो दे रखा है आपका कौन सा आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। और यदि हम बात करें तीन सौ अड़तीस ए की तो उसमें दे रखा है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। तो राष्ट्रीय जनजाति आयोग कौन से में है? तीन सौ अड़तीस ए में हो गया आपका। और अनुसूचित जाति आयोग कौन सा हो गया? तीन सौ अड़तीस में। तो ध्यान रखिएगा, उन्नबे संविधान संशोधन सन 2003 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग को दो अलग विभागों में बांट दिया गया था। तीन सौ अड़तीस के अनुसार राष्ट्रीय जनजाति आयोग और तीन सौ अड़तीस ए के अनुसार राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग होगा। अगले question की बात करेंगे, question नंबर आपका सेवन। मूल भारतीय संविधान में कितने भाग अनुच्छेद और अनुसूचित हैं? आपको बताना है इनमें से कितना कौन सा राइट answer है। तो आप सभी को ज्ञात होगा, यदि हम प्रारंभ की बात करें, मूल संविधान की बात करें, शुरुआत की बात करें, तो आप सभी को ज्ञात होगा बाईस भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूची। यदि हम वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में 25 भाग हो चुके हैं, लगभग 448 अनुच्छेद है हमारे पास और टोटल हमारे पास 12 अनुसूचियां हैं। परंतु question कैसा था कि जो मूल, मूल संविधान की बात हो रही है, मतलब जो संविधान बना था तब उस समय उसमें कितने भाग थे, तो 22 भाग, 395 आर्टिकल्स एंड 8 अनुसूचियां यहाँ पर विभक्त थीं। अगले question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका आठ। भारत में राजनीतिक दलों से दल बदल की बुराई को किस संशोधन के अंतर्गत अधिनियमित किया गया है? दल बदल के अंतर्गत किस अधिनियमित किया गया है? तो आप सभी को ज्ञात होगा इसका सही उत्तर बावनवा संविधान संशोधन अधिनियम। देखिए यदि हम बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम की बात करें तो वह था आपका 1985 में। ध्यान रखिएगा 1985 का जो बावनवा संविधान संशोधन है जिसमें दसवीं अनुसूची जोड़ दी गई थी। कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? दसवीं अनुसूची को जोड़ दिया गया था, जिसमें दल बदल के आधार पर किसी राजनीतिक पार्टी में शामिल होने वाला जो निर्वाचित सदस्य है उसको अयोग्य ठहराने हेतु प्रावधान किए गए थे, जिसके अंतर्गत आप देख लीजिए 101 अनुच्छेद देख लीजिए, 102, 190, एक सौ इक्यानवे, इनमें विभिन्न प्रकार के संशोधन किए गए और बाद में 91वां संविधान संशोधन भी लाया गया, ध्यान रखिएगा इसके लिए 2003 में, जिसमें दल बदल व्यवस्था अधिक रूप से कठिन कर दी गई है। तो question था कि यहाँ पर कि भारत में राजनीतिक दलों से दल बदल की बुराई को किस संशोधन के अंतर्गत अधिनियमित किया गया था, तो वह किया गया था बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985। अगला question है आपका question नंबर आपका नौ, बारहवीं पंचवर्षीय योजना के संदर्भ में कौन सा बिंदु नहीं है? बारहवीं पंचवर्षीय योजना में आपको बताना है कि इनमें से कौन सा बिंदु नहीं है। तो यदि हम बारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें तो आठ प्रतिशत वास्तविक जीडीपी विकास दर यहाँ पर गलत है, इसलिए यहाँ पर बिल्कुल गलत दिखाई गई है। फोर परसेंट कृषि विकास दर ये भी यहाँ पर गलत थी, इसका लगभग हम बाद में देखेंगे। प्रति व्यक्ति उपभोक्ता निर्धनता दस परसेंट काम करना, ये यहाँ पर सही है, ये भी यहाँ पर सही है और ये भी सही है, माफ़ कीजिएगा यहाँ पर तीनों ही सही दे रखे हैं। इसका सही उत्तर है आपका उपयुक्त सभी। क्षमा चाहूँगा मैं, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात हो रही है यहाँ पर। यदि हम बारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें तो जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना है उसके यदि हम जीडीपी की बात करें तो उसका जो लक्ष्य रखा गया था वह आठ परसेंट रखा गया था। कृषि विकास दर यहाँ पर चार प्रतिशत रखी गई थी और प्रति व्यक्ति उपभोक्ता निर्धांक सूचकांक दस परसेंट तक कम करने की बात यहाँ पर कही गई थी। ध्यान रखिएगा जो प्रति व्यक्ति उपभोक्ता निर्धनता है उसको दस प्रतिशत तक कम किया जाएगा, चार प्रतिशत तक की कृषि विकास दर और आठ प्रतिशत तक का वास्तविक जीडीपी विकास दर। तो सही कौन सा answer होगा इसका आपका? सही होगा इसका उपयुक्त सही। मैं क्षमा चाहूंगा, परंतु यहाँ पर तीनों ही राइट दिए गए हैं। तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना का समयकाल की यदि हम बात करें तो समयकाल क्या है उसका 2012 से लेकर 2017 तक, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर आठ परसेंट वार्षिक जीडीपी दर का लक्ष्य, फोर परसेंट कृषि विकास दर और प्रति व्यक्ति उपभोक्ता निर्धनता में टेन परसेंट की कमी करना इनका लक्ष्य था। तो राइट answer इसका आपका फोर्थ वाला। अगले question की बात करते हैं, question नंबर आपका टेन, राइबोजाइम्स होते हैं डीएनए, आरएनए, प्रोटीन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट answer है वो होता है आपका आरएनए। ध्यान रखिएगा इस पर राइट answer क्या होगा आपका आरएनए। देखिए राइबोजाइम की बात करें या राइबोजाइम की अगर थोड़ी सी डिटेल की बात करें तो राइबोजाइम एक प्रकार का राइबोन्यूक्लिक, ध्यान रखिएगा राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है या एसिड होता है या आरएनए होता है मतलब, और एक प्रकार का यह एंजाइम है ध्यान रखिएगा जो रासायनिक अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है, जिसमें विभिन्न प्रकार के हम देखें तो जो प्रोटीन एंजाइम होते हैं उनके जो समान विशिष्ट अभिक्रिया होती हैं उनको यह उत्प्रेरित करता है, इसलिए इसे उत्प्रेरक आरएनए भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा इसे क्या कहा जाता है, उत्प्रेरक आरएनए भी कहा जाता है, जो प्रोटीन श्रृंखला को निर्माण करने के लिए अमीनो एसिड में शामिल होकर एक महत्वपूर्ण कार्य करते हैं, तो वह कहलाते हैं आरएनए, अर्थात राइबोजाइम्स क्या होते हैं आपके आरएनए होते हैं। अगले question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका इलेवन, मृत मछली से निकलने वाली दुर्गंध किन यौगिकों के कारण होती है? अमीनो एल्डिहाइड यौगिक, सल्फर यौगिक या नाइट्रो यौगिक। देखिए यदि हम बात करें एक मछली की तो ध्यान रखिएगा इसका जो सही उत्तर है वो होगा आपका नाइट्रो यौगिक, कि एक मछली जब मर जाती है तो वह एक प्रकार की गंध पैदा करती है, वह करती है नाइट्रो यौगिक के कारण। ध्यान रखिएगा नाइट्रो यौगिक के कारण। देखिए जब प्रोटीन का जो जीवाणु होता है, प्रोटीन के जो जीवाणु होते हैं जब उनका अपघटन द्वारा उत्सर्जित डायमाइंस होता है, जो, जो अपघटन होता है जिसके कारण जो उत्सर्जित डायमाइंस होते हैं उनके कारण जो मछलियाँ होती हैं वो सड़े मांस से उनका जो मछलियों का मांस होता है वो सड़ने लगता है, उससे एक प्रकार की दुर्गंध आती है। और यह जो दुर्गंध है वो बोल सकते हैं जो टी एम ए होता है, ध्यान रखिएगा टी एम ए, इसका फुल फॉर्म होता है आपका ट्रीमीथाइमालाइंस, ध्यान रखिएगा ट्रीमीथाइलमाइंस टी एम ए, ये एक एक प्रकार से ये यौगिक जो बोल सकते हैं यौगिक है ये भी एक प्रकार से। और जो समुद्री मछली है ये विशिष्ट प्रकार का जो गंध छोड़ता है उसमें होता क्या है नाइट्रो यौगिक, क्या होता है उसमें नाइट्रो यौगिक होता है, जिसके कारण से जो मछली है जो मरने के बाद क्या करती है एक प्रकार की गंध छोड़ती है। तो आप तो सीधा से ध्यान रखिए कि मछली मरने के बाद गंध क्यों छोड़ती है, क्योंकि उसके नाइट्रो यौगिक के कारण गंध छोड़ती है। तो question है कि मृत मछली से निकलने वाली दुर्गंध किनके कारण होती है, तो होती है नाइट्रो यौगिक के कारण। अगला question है question नंबर आपका ट्वेल्व, नॉन स्टिक फ्लाइंग कढ़ाई में लेप किसका लगा होता है, ऑर्लोन का, टेफ्लॉन का, पॉलिस्टेराइन का या पॉलीप्रोपोलाइन का। तो सही उत्तर है आपका सेकंड वाला कि भैया जो नॉन स्टिक फ्लाइंग कढ़ाई होती है उनमें टेफ्लॉन का लेप किया जाता है। नॉन स्टिक मतलब गैर चिपकी, मतलब चिपकने वाली नहीं, एक गैर चिपकने वाली सतह होती है जो पृष्ठीय रूप से निर्मित होती है, जिसका हम देखें तो जो चिपकने वाले अन्य पदार्थों हैं उनकी क्षमता कम करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, जिस पर पी टी एफ ई, ध्यान रखिएगा पी टी एफ ई। अब सर पूछेंगे क्या है सर ये पी टी एफ ई, तो ध्यान रखिएगा ये है आपकी पॉली टेट्रा फ्लूओरोइथिलीन, ध्यान रखिएगा पॉली टेट्रा फ्लूओरोइथिलीन है।
इसमें प्रसिद्ध होती है, जिसमें टेफ्लॉन की बात करें तो टेफ्लॉन में एक प्रकार का बहुत बोल सकते हैं कि एक प्रकार का प्रसिद्ध इसमें ब्रांड है। तो और नॉन स्टिक फ्लाइंग कढ़ाई में लेप लगा होता है, ध्यान रखिएगा टेफ्लॉन इसका सही उत्तर है। और टेफ्लॉन को भी प्रारंभिक रसायन का पीटीएफई का गलनांक कहा जाता है, जिसका लगभग तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस इसका गलनांक होता है, ये आप ध्यान रखिएगा। और इसका उपयोग खाना पकाने में किया जाता है ताकि इसमें भोजन चिपके ना। तो नॉन स्टिक फ्लाइंग कढ़ाई का लेप लगा होता है टेफ्लॉन में। अगला question आपका, question नंबर आपका थर्टीन, शासक पूरणमल के द्वारा निम्नलिखित में से किस मंदिर का निर्माण करवाया गया था? question है कि चारों ऑब्जेक्ट में से ऐसा कौन सा मंदिर है जो पूरणमल के द्वारा बनवाया गया था? तो आप सभी को याद होगा देवघर स्थित शिव मंदिर इसका सही उत्तर है। देखिए यदि हम देवघर स्थित शिव मंदिर की बात करें तो जिसका निर्माण गिदौर के जो राजा थे पूरणमल, उन्होंने 1516 ईस्वी में करवाया था। ध्यान रखिएगा 1516 ईस्वी में करवाया था। देवघर स्थित जो मंदिर है उसका निर्माण 1516 ईस्वी में करवाया था। और किसने कराया था? जो गिदौर के राजा हैं पूरणमल, उनके द्वारा करवाया गया था। और यह एक वैद्यनाथ मंदिर के रूप में प्रसिद्ध है, जहाँ का जो ज्योतिर्लिंग है बहुत बड़ा है, आ, मतलब एक बहुत अति फेमस ज्योतिर्लिंग है, ध्यान रखिएगा। और इसमें हम देखें तो इस समूह में लगभग बाईस मंदिर और एक कुआं भी है। तो question था कि देवघर स्थित मंदिर का निर्माण ऐसे कौन से राजा थे जिनका निर्माण, देखिए ऐसा कौन सा शासक था पूरणमल जिनका निर्माण किया था, तो मंदिर का कौन सा मंदिर है वो आपका देवघर स्थित शिव मंदिर। ध्यान रखिएगा राइट answer कौन सा आपका देवघर स्थित शिव मंदिर इसका सही उत्तर है। अगला question आपका question नंबर आपका फोर्टीन, महू आंडार अभ्यारण्य Jharkhand के किस जिले में है? पलामू, कोडरमा, चतरा या लातेहार? तो इसका राइट answer आपका लातेहार। ध्यान रखिएगा महुआ अंडर, इसको बोलते हैं महुआ अंडर, महुआ अंडर। ये देखिए महुंडार अभ्यारण्य की यदि हम बात करें तो महुआंडार जो अभ्यारण्य है वह Jharkhand के लातेहार जिले में स्थित है, जहाँ पर जो संकटापन्न श्रेणी में जो भारतीय भेड़ें हैं, भेड़िए, ध्यान रखिएगा जो भारतीय भेड़िए हैं उन भेड़ियों को इसमें संरक्षित किया गया है। और ध्यान रखिएगा यह भेड़ियों को संरक्षित करने वाला भारत का एकमात्र अभ्यारण्य है। और भेड़ियों के अलावा इसमें खरगोश, नेवले, चूहे, गिलहरियाँ, छोटे हिरण व विभिन्न प्रकार की पक्षी की प्रजाति भी जाई जाती है। और महू अंडार की यदि हम बात करें तो महू अंडार जिस प्रकार मैं आपको बता चुका हूँ कि लातेहार जिले में है और जो बुर्जा नदी का जो अपन क्षेत्र होता है वह इसी क्षेत्र में होता है और मनोरम चेचरी घाटी में स्थित ध्यान रखिएगा। तो question था आपका कि महू अंडार अभ्यारण्य Jharkhand के किस जिले में स्थित है, तो वह आपका लातेहार। अगला question आपका question नंबर आपका फिफ्टीन, आंजन धाम Jharkhand के किस जिले में है? गुमला, गढ़वा, गिरिडीह या गोड्डा? तो देखिए यदि हम आंजन धाम की बात करें तो जो आंजन धाम है वो Jharkhand के किसमें है? गुमला में। ध्यान रखिए कहाँ पर आपका? गुमला में है। देखिए आंजन धाम को माता अंजनी मंदिर के रूप में भी जाना जाता है, जो कि आपको ज्ञात होगा जो श्री हनुमान जी हैं उनकी माता थी अंजनी, और अंजना माता को समर्पित भारत का बोल सकते हैं कि बहुत प्रसिद्ध मंदिर है आंजन धाम, Jharkhand में गुमला में है। और यह मंदिर किस नदी किनारे पर है? तो ध्यान रखिएगा, यह मंदिर खटवा नदी किनारे। कौन सी नदी किनारे है आपकी? खटवा जो नदी है उससे किनारे में स्थित है और नेतरहाट पहाड़ियों के बीचों बीच बसा हुआ है, ध्यान रखिएगा। और ये ध्यान रखिएगा, भारत का एकमात्र ऐसा मंदिर है जहाँ पर जो बाल हनुमान जी हैं उनको अपनी गोद में लेकर बैठी माता अंजनी की पूरी मूर्ति यहाँ पर दिखाई देती है। तो आंजन धाम Jharkhand के किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो वह आपकी गुमला में। अगला question आपका, question नंबर आपका सिक्सटीन, Jharkhand निवासी दीप सेन गुप्ता का नाम किस खेल से जुड़ा हुआ है? दीप सेन गुप्ता Jharkhand के खिलाड़ी हैं, उनको बताना है आपको कि किससे जुड़ा हुआ है। तो आप सभी को ज्ञात होगा, इसका राइट answer आपका शतरंज। देखिए जो दीप सेन गुप्ता हैं वो Jharkhand के शतरंज के खिलाड़ी हैं जिन्होंने कई चैंपियनशिप जीती, ध्यान रखिएगा आपको याद होना चाहिए। तो स्टेट के जितने भी प्लेयर्स हैं उनके बारे में आपको याद होना चाहिए नाम और उनके गेम्स। तो question था यहाँ पर कि जो दीप सेन गुप्ता हैं वो किससे संबंधित है? तो वह आपके शतरंज से संबंधित। अगला question आपका, question नंबर आपका seventeen, stand up India scheme का प्रायोजन अनुसूचित जाति जनजाति महिला उद्यमों को प्रोत्साहित करना है, पिछड़े वर्ग के उद्यमियों को उद्यमिता को प्रोत्साहित करना है, सिर्फ अनुसूचित जाति के उद्यमियों को उद्यमिता को प्रोत्साहित करना है या सिर्फ महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करना है। तो देखिए स्टैंड अप इंडिया जो स्कीम आई थी उसका यहाँ पर बोल सकते हैं कि वो पूछा है, मोटो बोल सकते हैं कि लक्ष्य पूछा है उन्होंने। तो इसका जो राइट answer है कि जो एस टी एस सी की महिला हैं उद्यमी हैं, इनको उद्यमिता हेतु प्रोत्साहित करना ही इसका प्रमुख उद्देश्य है। इसी के लिए पाँच अप्रैल दो हज़ार सोलह, ध्यान रखिएगा पाँच अप्रैल दो हज़ार सोलह को प्रधानमंत्री जी मोदी जी द्वारा महिलाओं जो एस टी एस सी की जो महिला उद्यमी हैं उनकी सहायता करने के लिए स्कीम लाई गई थी। और यह योजना जो कृषि क्षेत्र है उनके बाहर जो नए उद्यम स्थापित करने वाले जो एस टी एस सी की जनजाति के लोग एवं महिलाएं हैं उनको 10 लाख से लगभग 1 करोड़ तक का मध्य बैंक लोन की सुविधा स्टैंड अप इंडिया स्कीम प्रायोजित करती है। तो राइट answer कौन सा हो गया आपका? फर्स्ट वाला। तो सारी स्कीम के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। अगला question आपका, question नंबर आपका अट्ठारह, सभी प्रकार के सामाजिक विभेद का उन्मूलन मानवाधिकार के किस पीढ़ी के अंतर्गत आता है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सी पीढ़ी के अंतर्गत आता है, तो वो आता है आपका तीसरी पीढ़ी के अंतर्गत। ध्यान रखिएगा तीसरी पीढ़ी के अंतर्गत। देखिए यदि हम करेल वसाक की बात करें तो करेल वसाक के अनुसार जो मानव अधिकार की तीसरी पीढ़ी है तो उनके अनुसार आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार है उनको माना जाता है। यदि हम पहली पीढ़ी की बात करें तो पहली पीढ़ी में सांस्कृतिक अधिकार दे रखा है। दूसरी पीढ़ी की बात करें तो दूसरी पीढ़ी को अधिकार माना जाता है नागरिक और राजनीतिकों का। और यदि हम तृतीय पीढ़ी की बात करें तो तृतीय पीढ़ी में आपको क्या दिया गया है कि सभी प्रकार के सामाजिक विभेद का उन्मूलन। ध्यान रखिएगा तृतीय पीढ़ी में दे रखा है सभी प्रकार के सामाजिक भेदभाव का उन्मूलन यहाँ पर दिया गया है। तो question था कि सभी प्रकार के सामाजिक विभेद का उन्मूलन मानवाधिकार के किस पीढ़ी के अंतर्गत आता है, तो वह आता है आपका तृतीय पीढ़ी के अंतर्गत आता है। अगला question है आपका question नंबर आपका उन्नीस, कार्टेजना प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? जैव सुरक्षा समझौते से, प्रदूषण से, ओजोन क्षरण से या जलवायु परिवर्तन से? तो कार्टेजना जो प्रोटोकॉल आया था वो संबंधित किससे है? आपकी जैव सुरक्षा समझौते से संबंधित है। ध्यान रखिएगा, जो कार्टेजना प्रोटोकॉल है वो जैव विविधता सम्मेलन के संपूरक रूप से जैव सुरक्षा से संबंधित एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता था और यह कब से शुरू हुआ था? तो यह हुआ था शुरू आपका 2003 से। ध्यान रखिएगा, और इसका फुल नाम यदि हम देखें तो वह आपका जैव सुरक्षा के लिए जैव विविधता सम्मेलन कार्टेजेना प्रोटोकॉल है। ध्यान रखिएगा, इसका उद्देश्य की यदि हम बात करें तो कार्टेजेना जो प्रोटोकॉल है उसका उद्देश्य क्या है? जो आधुनिक जैव प्रौद्योगिकी है, ध्यान रखिएगा, उसका जो परिणाम स्वरूप जो आनुवंशिक रूप से सूक्ष्म जीवों द्वारा जो जोखिम उत्पन्न हो रहे हैं, उनके कारण जो जोखिम उत्पन्न हो रहे हैं उनसे जैव विविधता के जो खतरा है उसको कम से कम करना है और जैव विविधता को अधिक से अधिक बचाना ही इसका प्रमुख उद्देश्य है। तो ध्यान रखिएगा, question था कि कार्टेजना प्रोटोकॉल का संबंध किससे है, तो आप सभी को ज्ञात हो गया होगा कि जैव सुरक्षा समझौते से कार्टेजना प्रोटोकॉल का संबंध दिखाया गया है। अगला question आपका question नंबर आपका बीस, शुद्ध चांदी का रुपया का आविष्कार किसने किया? अकबर, शेरशाह, जहांगीर या औरंगजेब ने? तो आपको ज्ञात होना चाहिए कि जो यदि हम बात करें चांदी के सिक्के की तो सही उत्तर होगा आपका शेरशाह, क्योंकि शेरशाह ही भारतीय रुपयों को सर्वप्रथम यदि हम देखें जो शेरशाह सूरी हैं उन्होंने भारतीय रुपये के रूप में सिक्के को परिभाषित किया था 1540 से 1545। ध्यान रखिएगा, ये समयकाल है इनका, और इसके समयकाल में उन्होंने हम बोल सकते हैं कि शेरशाह सूरी ने चांदी के सिक्के नहीं बनवाए थे। यदि हम इसके ग्राम की बात करें, चांदी के सिक्के की ग्राम की बात करें तो लगभग 178 ग्रेन का एक सिक्का हुआ करता था और यह मुगल काल, मराठा युग और ब्रिटिश भारत में भी प्रयोग में बहुत अंतरकाल तक रहा है। तो ऐसा question था कि भैया चांदी का जो सिक्का है सबसे पहले किस ने इसका आविष्कार किया था, वह थे आपके शेरशाह। ध्यान रखिएगा, आविष्कार कौन थे? शेरशाह सूरी। अगला question देख लेते हैं, question नंबर आपका 21। निम्नलिखित कृतियों को उनके लेखन से सुमेलित करके सही कूटों में उत्तर चुनिए। आपको बताना है यहाँ पर सही जोड़ी दे रखी है, आपको बताना है कि इसमें सही कौन सा है। हम देख लेते हैं हकीक ए हिंद, ध्यान रखिएगा हकीक ए हिंद, ये हकीक ए हिंद किसकी है? ये आपकी अब्दुल वाहिद बिलग्रामी की। ध्यान रखिएगा अब्दुल वाहिद बिलग्रामी की है हकीक ए हिंद। यदि हम अगली बात करें तहजीबुल अखलाक औफी, ध्यान रखिएगा जो तहजीबुल अखलाक औफी है ये है आपकी इब्न मिस्काविया की। ध्यान रखिएगा किसकी है ये? इब्न मिस्कवाह की है। यदि हम बात करें कुंजुल तिजार की तो कुंजुल तिजार है आपकी बेलाक अल कबाए की। और जवामीउल उल हिकायत की बात करें तो वो हो गई आपकी सदरुद्दीन मोहम्मद की। ध्यान रखिएगा सदरुद्दीन मोहम्मद की। तो एक तरफ आपका पूछा था कि हकीक हिंद के अब्दुल वाहिद बिलग्रामी, तहजीबुल अखलाक औफी की बात करें तो इसका राइट answer है आपका इब्न मिस्कवाह। कुंजल तिजार की बात करें तो बेलाक अल कबाई की, और जवामीउल हिकायत की बात करें तो ज़ाहिरुद्दीन नस मोहम्मद औफी इसका ही राइट answer है। अगले question की बात करते हैं, question नंबर 22।
बघात रियासत का ब्रिटिश में विलय कब हुआ? 1848 में, 50 में, बावन में या चौपन में? तो आप सभी को ज्ञात होगा कि जो बघात रियासत है, इसका सही उत्तर देख लेते हैं पहले। सही उत्तर आपका 1850 है। अब बात करते हैं इसकी डिटेल की। तो देखिए, जो बघात रियासत है वो ब्रिटिश शासन के दौरान हिमाचल प्रदेश का एक राजसी राज्य था और 1850 को जो लेप्स की नीति आई थी उसके अंतर्गत ब्रिटिश राज्य में इसको भी विलय कर लिया गया था। और विभिन्न प्रकार के सतारा जैसे जयपुर, उदयपुर, नागपुर, करौली, ये विभिन्न प्रकार के जो क्षेत्र थे उनको भी लेप्स नीति के अंतर्गत इसमें शामिल कर लिया था। तो question था कि बरात बघात, माफ कीजिएगा, बघात रियासत का ब्रिटिश में विलय कब हुआ था? तो वो हुआ था आपका 1850 में। अगला question आपका question नंबर 23, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था? ये चार नाम दिए गए हैं और आपसे पूछा है कि इनमें से किसने भाग लिया था। देखिए, सरोजिनी नायडू जी की बात करें तो सरोजिनी नायडू ने आ, लिया था भाग, बिल्कुल लिया था। राजकुमारी अमृता कौर, अमृता कौर की जी की बात करें तो इन्होंने भी लिया था। कमला देवी चट्टोपाध्याय बात करें तो इन्होंने भी दांडी मात्रा में रूप से लिया गया था। सही उत्तर कौन सा होगा आपका? उपयुक्त सभी। देखिए, सरोजिनी नायडू, कमला देवी चट्टोपाध्याय, राजकुमारी अमृता कौर ने लगभग 1930 का जो <coughs> माफ कीजिएगा, जो नमक सत्याग्रह जो दांडी मात्रा है, दांडी यात्रा थी, उसमें सक्रिय रूप से बोल सकते हैं कि भाग लिया था। और सरोजिनी नायडू ने जो महिला मंडल है उसका नेतृत्व भी किया था और लगभग साबरमती से दांडी तक लगभग 240 मील जो लंबी नमक यात्रा थी उसके उत्पादन पर जो ब्रिटिश एकाधिकार का वो था स्वामित्व, था, उसके विरुद्ध गांधी जी ने बोल सकते हैं कि वो किया था। तो उसके विरुद्ध भी ये लोग गए थे, सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृता कौर और कमला देवी चट्टोपाध्याय, इनने संबंधित ध्यान किया किससे? गांधी जी के नमक आंदोलन से संबंधित है। तो question था कि गांधी जी के नमक आंदोलन में किस किस ने भाग लिया, तो भैया जी तीनों ने इसमें भाग लिया है। अगला question आपका question नंबर आपका 24, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में करों को केंद्र द्वारा लगाया एकत्रित किया जाता है लेकिन केंद्र और राज्यों के बीच वितरित किया जाता है? इसमें से आपको कौन सा ऐसा आर्टिकल है आपको बताना है जो टैक्स केंद्र सरकार द्वारा लगाते हैं और एकत्रित करते हैं परंतु केंद्र और राज्यों के बीच में उस टैक्स को बांट दिया जाता है। तो कौन सा अनुच्छेद में दिया गया है? तो इसका आप सभी को ज्ञात होगा, जिसका राइट answer आपका आर्टिकल 270। ध्यान रखिएगा, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद दो सौ है उसमें जो केंद्र सरकार है वो उद्ग्रहित और संग्रहित तथा संघ और राज्यों के मध्य जो वितरित किए जाने वाला टैक्स है या जो वितरित किए जाने वाला कर है उससे संबंधित अनुच्छेद उसमें बताता है। ध्यान रखिएगा, जिसमें कृषि आय के अलावा जो अन्य साधनों से आय आती है भारत सरकार पे उस पर लगाई जाती है, वह केंद्र और राज्य के मध्य बांट दी जाती है, ये दे रखा अनुच्छेद दो सौ सत्तर में। अब बाकी के अनुच्छेद की यदि हम बात कर लेते हैं दूसरे अनुच्छेदों की, यदि 268 की बात करें तो टू दो सौ अड़सठ भी आपका कर से संबंधित है, जिसमें केंद्र सरकार उद्ग्रहित करती परंतु राज्य सरकार द्वारा संग्रहित किया जाता है और राज्य सरकार द्वारा ही उसे खर्च किया जाता है। 269 की यदि बात करें तो 269 में भी केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है परंतु राज्य सरकार को सौंप दिया जाता है पूर्ण रूप से। और यदि 271 की बात करें तो 271 में निःशुल्क शुल्क रहता है और संघ के प्रायोजन के लिए अधिभार के रूप में काम करता है और दो सौ में आपको बता ही चुका हूँ। अगला question है आपका question नंबर 25, निम्न में से कौन सुशासन की विशेषता नहीं है? जवाबदेही, पारदर्शिता, कानून का नियम या लाल फीता शाही। तो देखिए सुशासन का नियम नहीं है। सुशासन की यदि हम देखें तो प्रमुख रूप से आठ विशेषताएं होती है जिनमें जवाबदेही, पारदर्शिता और कानून का नियम इंक्लूड है, परंतु लाल फीताशाही एक सुशासन का नियम नहीं हो सकती, सुशासन के अंतर्गत नहीं आ सकती। लाल फीताशाही तो वही हो गई कि delay to delay, delay to delay, delay to again to delay, ध्यान रखिएगा। तो लाल फीताशाही उसी के उसी के अंतर्गत आती है जो कि सुशासन की नियम में नहीं आती, बल्कि जवाबदेहिता, पारदर्शिता, कानून का नियम, प्रभावी कार्यकुशल, न्याय संगतता, समावेशी कानून, प्रतिक्रियाशील, विभिन्न प्रकार के उत्तरदायित्व, तो विभिन्न प्रकार की भागीदारियां, ये सभी सुशासन के अंतर्गत आती है, परंतु लाल फीताशाही सुशासन के अंतर्गत नहीं आती है। अगला question आपका question नंबर 26, मिथकों और कहावतों के रूप में प्रशासन के सिद्धांतों को किसने अस्वीकार किया है? आपको बताना इन चारों में से किसने अस्वीकार किया है, तो सही उत्तर कौन सा आपका फर्स्ट वाला होगा, हर्बर्ट साइमन। ध्यान रखिएगा यदि हम हर्बर्ट साइमन की बात करें तो हर्बर्ट साइमन ने जो परंपरागत विचारधारा थी उनकी, जो संकीर्णता और प्रशासन के सिद्धांतों की जो इन्होंने आलोचना की थी और इन्होंने कहावतों और मिथकों को संज्ञा दी थी। ध्यान रखिएगा ये जो हर्बर्ट साइमन है इन्होंने जो परंपरागत विचारधारा की जो संकीर्णता है, प्रशासन के जो सिद्धांत है, इनकी कटी कटु आलोचना की थी और इन्होंने उन्हें कहावतें और मिथकों की संज्ञा दी थी। और इनके द्वारा कहा जाता है कि इनकी जो सहमति है वो विभिन्न प्रकार की मूल शब्दावली विकसित होती है जिसमें विभिन्न प्रकार के निर्णयों का विश्लेषण भी किया गया है। तो ये इसका सही उत्तर होगा, हर्बर्ट साइमन मिथकों और कहावतों के रूप में प्रशासक सिद्धांतों को अस्वीकार करने वाले व्यक्ति रहे हर्बर्ट साइमन। अगला question आपका question नंबर 27, राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है, यह व्यक्तित्व किस धारणा की व्याख्या करता है? आपको बताना है किस धारणा की व्याख्या करता है, तो ये करता है आपकी कल्याणकारी राज्य की व्याख्या कर रहा है। देखिए कल्याणकारी जो राज्य की होती है, कल्याणकारी राज्य की यदि हम बात करें तो कल्याणकारी राज्य की सरकार व्यापक स्तर पर एक चौतरफा विकास और प्रगति की सकारात्मक आवश्यकताओं से संबंधित होती है, जिसमें हमको ध्यान में रखते हुए जो राज्य की व्यवहारिक रूप से यदि हम शांति का रक्षक की बात करें, विवादों के निर्णय की बात करें, सामान्य एवं सांस्कृतिक सेवाओं के प्रदाता की बात करें, तो ये विभिन्न प्रकार के प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से वहाँ पर विभिन्न प्रकार के कार्यों का निवेश किया जाता है। सामाजिक आर्थिक रूप से कुछ कार्य निर्धारित किए जाते हैं, समाज के मार्गदर्शन किया जाता है, समाज को बढ़ाया जाता है। तो ये सारी जो डेफिनेशंस हैं वो किससे संबंधित है? आपकी कल्याणकारी राज्य से संबंधित है। तो राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है, ये व्यक्तित्व तो किसकी धारणा की व्याख्या करेगा? एक कल्याणकारी स्टेट की, एक कल्याणकारी राज्य की व्याख्या करता है। अगले question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका 28, विषाक्त मास्टर्ड गैस कौन सी होती है? विषाक्त मास्टर्ड गैस, गैस, द्रव, ठोस या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यदि हम बात करें विषाक्त, इसका सही उत्तर तो पहली बात यह आपका द्रव्य हो गया कि यदि हम बात करते हैं विषाक्त मास्टर्ड गैस की तो इसका सही उत्तर क्या होगा आपका? द्रव। देखिए यदि हम बात करें सल्फर मस्टर्ड या विषाक्त मस्टर्ड की बात, तो यह एक गैस के रूप में माना जाता है और यह एक लिक्विड मतलब द्रव के रूप में आप देखें तो इसको घिरा गैस होती है, परंतु ये द्रव के रूप में होती है, ध्यान रखिएगा। और एक लहसुन के समान गंध आती है जिसमें हल्का पीला तेली और उच्च विषाक्त चिपचिपा तरल क्षारीय यौगिक होता है, यह ध्यान रखिएगा। यदि इसके गलनांक की बात करें तो इसका गलनांक होता है चौदह डिग्री सेल्सियस लगभग। तो विषाक्त मास्टर्ड गैस कैसी होती है? तो विषाक्त जो मास्टर्ड गैस है एक प्रकार की द्रव गैस होती है। अगला question आपका question नंबर ट्वेंटी नाइन, डायनामाइट के निर्माण में प्रयुक्त होने वाला रासायनिक केमिकल इनमें से कौन सा है? डायनामाइट में उपयोग में होने वाला इनमें से कौन सा रासायनिक है? तो आप सभी ज्ञात होगा ग्लाइसेरोल ट्राइनाइट्रेट। देखिए डायनामाइट जो है वो नाइट्रोग्लिसरीन से बनाया जाने वाला एक विस्फोटक है, जिसे नाइट्रोग्लिसरीन ट्राई ट्रोग्लिसरीन टीएनजी नाइट्रोग्लिसरीन एक दो तीन जो ट्राई नाइट टेक्रीप्रोपेन है, इनके रूप में विभिन्न प्रकार के रूप में इसको जाना जाता है। मतलब कह सकते हैं कि जो डायनामाइट नाइट्रोग्लिसरीन है वो विभिन्न प्रकार के नाम से जाना जाता है, जिसमें से एक नाम है ग्लाइसोरेल ट्राई नाइट्रेट, ध्यान रखिएगा। और यह देखा जाए तो एक रूप से भारी तेली और विस्फोटक तरल है। और इसके अंतर्गत जो नाइट्रिक एसिड होता है उसका जो स्तर का निर्माण किया जाता है उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा। तो question था कि जो डायनामाइट के निर्माण में प्रयुक्त होने वाला रासायनिक केमिकल कौन सा है? तो डायनामाइट बनाने के लिए जो कम जो मोस्टली जो केमिकल यूज़ किया जाता है वह है आपका गाइसेरोल ट्राई नाइट्रेट। अगला question आपका question नंबर आपका थर्टी, मानव रक्त में अल्कोहल की कितनी प्रतिशत मात्रा मृत्यु का कारण होती है? 2.0, 3.0, 5.0 या 7.0। तो सही उत्तर कौन सा होगा आपका? 5.0। देखिए यदि हम बात करें ब्लड अल्कोहल की, बीएससी की बात करें तो जो बीएससी का स्तर होता है वो जो अल्कोहल होता है उसके साथ जो संदिग्ध रक्त होता है उसके प्रतिशत का प्रतिनिधित्व वहाँ पर करता है, ध्यान रखिएगा। और यदि हम देखते हैं तो लगभग कितना होना चाहिए, तो लगभग ध्यान रखिएगा यदि पाँच पॉइंट पाँच प्रतिशत है तो वह एक मृत्यु का कारण बन जाता है। और मानव रक्त में अल्कोहल की यदि पाँच परसेंट की मात्रा हो गई है तो उस व्यक्ति की मृत्यु निश्चित होती है। अगला question आपका question नंबर थर्टी वन, सूचना प्रौद्योगिकी को परिभाषित कर सकते हैं। इनमें से आपको बताना है चारों ऑब्जेक्ट में से सूचना प्रौद्योगिकी को, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी को आप कैसे दिखाएंगे। तो इसका सही राइट answer होगा कंप्यूटर्स और नेटवर्क्स के द्वारा। ध्यान रखिए कंप्यूटर्स और नेटवर्क्स के द्वारा हम आईटी को दिखा सकते हैं। देखिए यदि हम information technology computer information technology की बात करें तो कंप्यूटर्स, स्टोरेज, नेटवर्किंग और जो फिजिकल डिवाइसेस होते हैं ये सभी के सभी इसके प्रयोग सभी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक डाटा को क्रिएट करने, प्रोसेस करने, स्टोर करने, सिक्योर करने की विभिन्न प्रकार की संबंधित होते हैं, प्रक्रियाओं को सूचना संबंधित करते हैं, ध्यान रखिएगा। तो, तो कंप्यूटर्स और जो नेटवर्क है ध्यान रखिएगा ये आपके एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से संबंधित रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा question था कि इनमें से सूचना प्रौद्योगिकी को परिभाषित कौन कर रहा है, तो आप सभी को ज्ञात होगा जो सूचना प्रौद्योगिकी है इसको परिभाषित कर रहे हैं आपके कंप्यूटर और नेटवर्क्स। ध्यान रखिएगा राइट answer क्या होगा आपका, कंप्यूटर और नेटवर्क्स। अगला question आपका question नंबर आपका थर्टी टू, खोरठा संकलनों का प्रकाशन मेघदूत नाम से किस रचनाकार ने किया है? आपको बताना है खोरठा संकलनों का जो प्रकाशन है वो मेघदूत नाम से किसने किया है? तो वह किया है श्रीनिवास पानूरी ने। ध्यान रखिएगा, मेघदूत श्रीनिवास पानूरी का एक खोरठा संकलन है जो 1969 में प्रकाशित किया गया था। कब प्रकाशित किया गया था? उन्नीस सौ उनसत्तर में इसको प्रकाशित किया गया था। और यह कालिदास जी जो हैं उनकी मूल रचना मेघदूत का अनुवाद है, जो खोरठा जनजातियों की एक भाषा होती है उसके रूप में। तो question आ गया कि खोरठा जो भाषा है, भाषा है उसके लैंग्वेज में जो हाँ, बोल सकते हैं कि जो मेघदूत है उसको किसने राइट करा है, ट्रांसलेट करा है, तो वह है आपके श्रीनिवास पानूरी साहब। अगला question आपका question नंबर थर्टी थ्री, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी, ध्यान रखिएगा यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर है? आप सभी को ज्ञात होगा कि जो यूएनईपी है इसका मुख्यालय आपका नैरोबी केन्या में। तो राइट answer क्या होगा? नैरोबी केन्या में है और जो गिगिरी स्थान है वहाँ पर है। और यह संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी है जो पर्यावरण संबंधी जो गतिविधियाँ हैं उनका समन्वय करती है और पर्यावरण से संबंधित जो नीतियाँ हैं उनकी जो प्रक्रियाएं हैं उनको लागू करती है और विकसित देशों की सहायता करती है। यदि हम इसकी स्थापना वर्ष की बात करें तो इसकी स्थापना होती है 1972 में UNEP United Nation Environment Programme संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना 1972 में की गई थी और इसका मुख्यालय मैं आपको बता चुका हूँ नैरोबी केन्या में इसका मुख्यालय है। अगला question आपका question number thirty four, Deepika Pallikal. ध्यान रखिएगा, फिर एक question फिर आया दीपिका पल्लिकल किस खेल से संबंधित है? तो आप सभी को ज्ञात होगा जो दीपिका पल्लिकल हैं वो स्कॉच से संबंधित है। कहाँ से संबंधित है? स्कॉच से संबंधित है। तो दीपिका पल्लिकल एक भारतीय स्क्वैश खिलाड़ी है जो पीएसए महिलाओं की रैंकिंग में सबसे पहले 10 स्थान पाने वाली प्रथम भारतीय महिला बनी थी और 2016 के दक्षिण एशियाई खेलों में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीते हैं। तो ध्यान रखिएगा। तो question आ जाता है कि ध्यान रखिएगा कि दीपिका पल्लिकल किस खेल से संबंधित हैं? तो आपको ज्ञात होना चाहिए भैया कि दीपिका पल्लिकल जी एक स्क्वैश खिलाड़ी हैं, स्क्वैश खिलाड़ी हैं। ध्यान रखिएगा, राइट answer है। अगला question आपका question number thirty five, velodrome किस खेल से संबंधित है? आपको बताना है वेलोड्रोम किससे संबंधित है? टेनिस, तलवारबाजी, मुक्केबाजी या साइकिलिंग। तो देखिए इसका राइट answer क्या हो गया आपका? साइकिलिंग। देखिए यदि हम बात करें वेलोड्रोम की तो जो वेलोड्रोम है वो साइकिलिंग स्पर्धा के लिए प्रयुक्त होने वाला एक ट्रैक होता है। ट्रैक मतलब एक रास्ता होता है, ध्यान रखिएगा, जिस पर साइकिल ट्रैक चलती है, साइकिलें जिस पर जाती है ना, साइकिल रेसिंग होती है, वो एक ट्रैक होता है जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वेलोड्रोम, जिसमें अत्यधिक अंडाकार ट्रैक होते हैं, जिसमें दो रिजो संबंधित लगभग 180 डिग्री के दो वृत्ताकार मोड़ होते हैं। ध्यान रखिएगा 180 डिग्री के इसमें दो वृत्ताकार मोड़ होते हैं और ये क्या कहलाता है, जो ट्रैक होता है या जो रास्ता होता है या जो सड़क होती है यह वेलोड्रोम कहलाती है। और किससे संबंधित है ये? साइकिलिंग से संबंधित है। अगला question आपका question number thirty six, Pakistan प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार की? आपको बताना है कि इन चारों में से पाकिस्तान प्रस्ताव की जो रूपरेखा वो किसने तैयार की थी, तो वो की थी सिकंदर हयात खान ने। ध्यान रखिएगा, यदि हम पाकिस्तान प्रस्ताव के दूसरे नाम की बात करें तो आप सभी को ज्ञात होगा इसको लाहौर प्रस्ताव के नाम से भी जाना जाता है। देखिए पाकिस्तान प्रस्ताव हो या लाहौर प्रस्ताव हो, इनका जो प्रारूप है वो अखिल भारतीय मुस्लिम लीग द्वारा 25 सदस्यीय कार्यकारिणी समिति द्वारा किया गया था और 23 मार्च 1940, ध्यान रखिएगा 23 मार्च 1940 तेईस मार्च 1940 को लाहौर में आयोजित किया गया था और मुस्लिम लोग के सदस्य द्वारा इसको औपचारिक रूप से अंगीकार भी किया गया था। और जो पंजाब के मुख्यमंत्री थे, ध्यान रखिएगा उस समय सिकंदर हयात खान साहब, उन्होंने लाहौर प्रस्ताव का मूल प्रारूप भी तैयार किया था। तो ध्यान रखिएगा question ये था कि जो लाहौर प्रस्ताव है या जो पाकिस्तान प्रस्ताव है उसका मूल प्रारूप किसने तैयार किया था? तो सही उत्तर है इसका सिकंदर हयात खान। ध्यान रखिएगा सही उत्तर क्या है आपका? सिकंदर हयात खान। अगला question आपका question नंबर थर्टी सेवन, भारतीय स्वतंत्रता के समय अंग्रेजी महाराज कौन था? जॉर्ज पंचम, जॉर्ज षष्ठम या जॉर्ज एडवम सप्तम या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को ज्ञात होगा इसका जो राइट answer है वो होगा आपका जॉर्ज षष्ठम। देखिए जॉर्ज षष्ठम की यदि हम बात करें तो 11 दिसंबर 1936, 11 दिसंबर 1936 से लेकर 22 जून 1948 तक ये भारत के अंतिम सम्राट थे, ध्यान रखिएगा। और जिन्होंने 1947 में जब भारत पाकिस्तान स्वतंत्र हुए थे उसके बाद जॉर्ज ने दोनों देशों के सम्राट बने रहे थे और जून 1948 में इन्होंने भारत से सम्राट की क्या त्याग दी, उपाधि त्याग दी थी, ध्यान रखिएगा। तो जॉर्ज षष्ठम ध्यान रखिएगा ऐसे थे, ध्यान रखिएगा, जो भारतीय स्वतंत्रता के समय अंग्रेजी महाराज रहे 1948 तक। अगला question आपका question नंबर 38, माउंटबेटन योजना जून 1947 में निम्नलिखित में से किन प्रांतों में लोक निर्णायक संस्तुति थी? आपको बताना है सिंध, बलूचिस्तान या उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत। तो सही उत्तर इसका उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत। देखिए 3 जून प्लान के नाम से भी इसको जाना जाता है या बोल दीजिए माउंटबेटन प्लान, एक ही बात है। जो उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत है, जैसे वर्तमान का जो पख्तूनख्वा है उसके नाम से इसको जाना जाता है। तो जो उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत था उसकी जो नीति तय थी उसमें जनमत संग्रह का परिणाम था, ध्यान रखिएगा। और इस प्लान के द्वारा जो असम के मुस्लिम लोग थे, ध्यान रखिएगा, वो सिलहट में जनमत संग्रह के आयोजन का प्रावधान इसमें किया गया था। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, माउंटबेटन प्लान पढ़ लीजिएगा एक बार। तो किससे संबंधित है? उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत से संबंधित है। अगला question आपको आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है। भारत का कुल क्षेत्रफल कितना किलोमीटर है? आपको पता होगा 3.28 मिलियन वर्ग किलोमीटर यहाँ पर सही दिया गया है। माफ कीजिएगा, यदि हम अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो अक्षांशीय विस्तार भी यहाँ पर सही दिया गया है। रेखांश की विस्तार की बात करें तो रेखांश की विस्तार भी सही दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए गलत कुछ भी नहीं दिया गया था, सीधी सी बात है, फोर्थ वाला था, इनमें से कोई नहीं। तो राइट answer यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूँ कि तीनों ही यहाँ पर बिल्कुल सही दिए गए हैं। अगले question की बात करेंगे, question नंबर आपका चालीस। दूसरे प्रशासनिक आयोग की कौन सी प्रतिवेदन ने भारत में सुशासन की बाधाओं की पहचान की है? शासन नैतिकता, नागरिक केंद्रीय प्रशासन, ई शासन को बढ़ाना या स्थानीय शासन। तो देखिए इसका जो राइट answer है वो आपका नागरिक केंद्रित प्रशासन, शासन का केंद्र बिंदु। देखिए यदि हम दूसरे प्रशासनिक सुधार आयोग की बात करें तो उसने नागरिक केंद्रित प्रशासन शासन केंद्र बिंदु, जिसका english में यदि हम बात करें तो इसका नाम होता है citizen centric administration the heart of governance 2009। देखिए गवर्नेंस 2009 में यह रिपोर्ट आई थी, जो सुशासन में आने वाली जो पांच बाधाएं हैं उनकी इन्होंने पहचान की थी, जिसमें से एक बाधा थी लोक सेवक के व्यवहार से संबंधित समस्या, दूसरी बाधा थी उत्तरदायित्व का अभाव, तीसरी बादशाही सॉरी, तीसरी जो बाधा थी वो थी आपकी लाल फीताशाही, चौथी थी आपकी नागरिकों के अधिकार और उनके कर्तव्यों के प्रति जागरूकता का निम्न स्तर, और पांचवी जो थी आपकी कानून और नियमों का अप्रभावी क्रियान्वयन। तो ये इसका राइट answer है, नागरिक केंद्रित प्रशासन शासन का केंद्र बिंदु। अगला question आपका question नंबर फोर्टी वन, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में जिला योजना समिति का गठन किया गया है? जिला योजना समिति का गठन, देखिए सही उत्तर कौन सा अनुच्छेद? दो सौ तिरालीस जेट डी, जिसमें जिला योजना समिति से संबंधित अध्ययन दे रखा है, जिसमें इस अनुच्छेद के अनुसार बताया गया है कि प्रत्येक राज्य में जिला स्तर पर जिले में पंचायत होगी और नगर पालिका द्वारा की गई जो योजनाएँ हैं उनका समेकन किया जाएगा, जो पूर्ण संपूर्ण जिले के विकास हेतु योजना हेतु एक प्रारूप किया जाएगा, जिसका आ, आ, मतलब कौन प्रारूप करेगा, तो वो प्रारूप जो तैयार करेगा, वो जो समिति प्रारूप तैयार करेगी वह समिति कौन सी थी, तो वह थी आपकी जिला योजना समिति। और इसका गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड डी। अगले question की बात करते हैं, सही मिलान करना है सूची वन और सूची टू में, एक तरफ वर्ष और दूसरी तरफ आपको समिति बताई गई है। यदि हम बात करते हैं 1949 से लेकर 51 की बात करें तो आपको याद होगा जो स्थानीय वित्त जाँच समिति बैठी थी वो 1950 में, वो इसी संबंधित थी, ध्यान रखिएगा। यदि हम अगली बात करें 1953, 1954 की, तो राइट answer इसका आपका ग्रामीण शहरी संबंध समिति, ध्यान रखिएगा। यदि हम उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौपन की बात करें तो इसका राइट answer है आपका ग्रामीण शहरी संबंध समिति, ध्यान रखिएगा, ग्रामीण शहरी संबंध समिति यहाँ पर सही उत्तर है। यदि हम थर्ड वाले की बात करें 1963 से लेकर 1966 की बात करें तो इसमें आएगा आपका, ध्यान रखिएगा, नहीं मा, माफ़ी चाहूँगा मैं, क्षमा चाहूँगा, देखिए इसका थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पर, थोड़ा सा गलती के लिए क्षमा चाहता हूँ मैं। देखिए उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ इक्यावन की यदि हम बात करें तो उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ इक्यावन में स्थानीय वित्त जाँच समिति आई थी लगभग 1950 में। यदि हम उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ चौपन की बात करें तो उसमें कराधान जाँच आयोग आया था, ध्यान रखिएगा, कराधान जो जाँच आयोग था वो आया था। यदि हम अगली बात करें 1963 से लेकर 66 के समय काल में तो ग्रामीण शहरी संबंधी समिति संबंधित है। और लास्ट यदि हम बात करें राष्ट्रीय शहरीकरण पर जो राष्ट्रीय आयोग आया था वो आया था आपका 1985 से लेकर 1988 के बीच में। तो यहाँ पर सही कि सभी के सभी चारों के चारों यहाँ पर सही दी गई है। मैं पूर्व में थोड़ा सा इसको गलत बता रहा था, जो कि मेरे द्वारा गलत बता दिया गया था, जिसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा, परंतु अभी मैंने आपको सही बता दिया है कि 1949 से 51 स्थानीय वित्त जाँच समिति, उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ चौपन कराधान जाँच आयोग, उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ छाछठ ग्रामीण शहरी संबंधी समिति और पिचासी से अट्ठासी शहरीकरण पर राष्ट्रीय आयोग। अगला question आपका question नंबर आपका 43, चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर संगीतकारों के कुल आय का हिस्सा केंद्र से राज्य के मध्य वृद्धि के लिए कितना निश्चित किया गया है? तो वह निश्चित किया गया था आपका बयालीस प्रतिशत। ध्यान क्या कितना निश्चित किया गया है? लगभग बयालीस प्रतिशत निश्चित किया गया था, ये आपको याद होना चाहिए। अगला question आपका बहुत सिंपल सा question है साइंस का कि एक किलोबाइट में कितने बाइट्स होते हैं? तो आप सभी को ज्ञात होगा कि जो एक किलोबाइट होते हैं उसमें वन जीरो टू फोर, ध्यान रखिएगा ये टू इंटू टेन एस बोल सकते हैं आप इसको, One zero two four bytes के समान होता है, ध्यान रखिएगा। तो आपको याद होना चाहिए एक हज़ार चौबीस इसका सही उत्तर है। अंतिम question की ओर बढ़ते हैं। लास्ट question है इस श्रृंखला का कि निम्नलिखित में से कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है। कंप्यूटर संबंधित question आपको बताना है, आउटपुट डिवाइस में से कौन सी नहीं है। तो मॉनिटर आउटपुट है, टच स्क्रीन आउटपुट डिवाइस नहीं है, प्रिंटर है और प्लॉटर है। ध्यान रखिएगा जो टच स्क्रीन होता है वह एक आउटपुट डिवाइस नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, और ये आपको याद होना चाहिए। देखिए आउटपुट डिवाइस ऐसे डिवाइस होते हैं जिनका प्रयोग एक कंप्यूटर से दूसरे डिवाइस या यूज़र को डाटा सेंड करने या विभिन्न प्रकार की क्रियाओं के लिए किया जाता है, और ध्यान रखिएगा। और यदि हम टच स्क्रीन की बात करें तो जो टच स्क्रीन होती है वो तो होती है आपकी पेरीफेरल डिवाइस, ध्यान रखिएगा पेरीफेरल डिवाइस होती है जिसमें डिस्प्ले आता है, प्रोजेक्शंस आते हैं, फिजिकल रिप्रोडक्शन जो कंप्यूटर का डाटा रिसीव करते हैं, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। तो आउटपुट यहाँ पर पूछा था आउटपुट डिवाइस कौन से हैं, तो monitor, printer, plotter output device है, परंतु टच स्क्रीन आपका आउटपुट डिवाइसेस नहीं है। तो question था आउटपुट डिवाइसेस नहीं है, तो राइट answer आपका टच स्क्रीन। तो ये थे आपके कुछ question जो 2016 की Jharkhand पीएससी में पूछे गए हैं, और बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।